साथियों NCC की यह रेली वन वर्ड, वन फैमिली, वन फ्यूचर की भावना को निरनतर मजबूत कर रही है 2014 में इस रेली में दस देशों के कैड़ेट्स ने हिस्सा लिया था आज यहाँ 24 मित्र देशों के कैड़ेट्स मोजूद है मैं आप सभी का और विशेशकर विदेशों से आए सभी यंग करेड़ेट्स का अभिनांदन करता हूं मेरे विवा साथियों इस वर्ष देश पचत्तरवा गणतंत्र दिवस मना रहा है यह एतिहासिक पड़ाव देश की नारी शक्ति के लिए समर्पित रहा हमने कल करतव्य पतपर भी देखा कि इसकवार का आयोजन विमेन पावर के लिए समर्पित रहा कभी बेटियों की भागेदारी सिर्फ सांस्क्रिदिक कारकमों तक सीमित रहती थी आज दुनिया देख रही है कि भारत की बेटियां जल थल नब और अंत्रीश में कैसे लोहा मनवा रही है इसकी जांकी कल कर्तबेपत पर सबने देखी है यह जो कुछ भी कल दुनिया ने देखा यह अचानक नहीं हुआ है यह बीते दस वर्सों के सतत प्रयास का परणाम है भारत की प्रंप्रा में हमेशा नारी को एक शक्ति के रुप में देखा गया है भारत की धर्ति पर रानी लक्ष्वीबाई रानी चिन्नम्मा और वेलू नाचियार जैसी बिरांगनाय हुई है आजादी की लड़ाई में एक से बढ़कर एक महिला क्रांतिकारियों ने अंग्रेजों को पस्त कर दिया था बिते देस वर्स में हमारी सरकार ने नारी शक्ति की इसी उर्जा को निरंतर ससक्त किया है आप लोग अक्सर देखते होंगे कि मैं मेक इन इंडिया और आत्म निर्वर भारत की बहुत बात करता हूं ये दोनों अभियान भी आप जैसे युवाओं के लिए हैं ये दोनों अभियान भारत की युवाओं को रोजगार के नए अवसर दे रहे हैं सरकार के प्रयासों से बीते दस वर्सों में भारत की डिजिटल एकोनामी हमारी युवाओं शक्ति की नई ताकत बनेगी हमारी युवाओं शक्ति की नई पहचान बनेगी भारत भी अग्रणी डिजिटल एकोनामी बन सकता है तर एक बात कहता हूँ ये जो अमरुत काल है यानि आने वाले पचीज साल है इसमें हम जो विक्सित भारत बनाने वाले हैं उसका लाभार्थी मोदी नहीं है उसके सबसे बड़े लाभार्थी आप जैसे मेरे देश के युवाँ है इसके लाभार्थी जो विद्यार्थ अभी स्कूल में है कॉलेग में है युनिवर्सिटी में है वे लोग है विक्सित भारत और भारत के युवाँ के केरियर की ट्रेजेक्टरी एक साथ उपर की तरफ जाएगी इसलिए आप सभी को भी महनत करने में एक पल भी घवाना नहीं चाहिए झाल